अच्छा दोस्तों, जब भी हम electric scooter, इलेक्ट्रिक बाइक या इलेक्ट्रिक व्हीकल या किसी भी व्हीकल की डिलीवरी लेने जाते हैं तो उस डिलीवरी के वक्त में हमारे को कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कुछ चीज़ों को चेक करना चाहिए, जिसे pre delivery inspection या pdi भी कहते हैं। अब इस pdi में हमारे को काफ़ी सारी चीज़ों को चेक करना चाहिए, क्योंकि जब भी हम शोरूम में जाते हैं तो हमारा शोरूम ऑनर हमारे को काफ़ी सारी यूनिट्स दिखाता है उस मॉडल की जिस मॉडल को हमने पसंद किया होता है। अब उस राइट यूनिट को चुनने से पहले हमारे को कुछ पॉइंट्स का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, जिससे हम अपने लिए वो यूनिट चुन सके जो कि हमारे लिए बिल्कुल राइट है और जिसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि ऐसा देखा गया है कई शोरूम ऑनर आप लोगों को टेस्ट ड्राइव वाली गाड़ी या फिर ट्रांसपोर्ट में हुई हुई छोटी मोटी ब्रेकेज या फिर स्क्रैचेस को ठीक करके आप लोगों को वो डिलीवर्ड कर देती है। अब मैं यहाँ पे ऐसा नहीं कह रहा कि हर शोरूम ऑनर आप लोगों के साथ ऐसा करता है, बट हमें अपने मेंटली पीस के लिए कि हमने अपना electric scooter या जो भी व्हीकल लिया वो हंड्रेड परसेंट ठीक है, उसके लिए हमें एक P D I means pre delivery inspection करना काफी ज्यादा जरूरी होता है। और इस pre delivery inspection में काफी सारे ऐसे पॉइंट आते हैं जो कि हमारे को चेक करने चाहिए, जिससे हमारे को अपने electric scooter या जिस भी व्हीकल की हम डिलीवरी लेने गए हैं उस डिलीवरी के बाद हमारा मेंटली पीस हंड्रेड परसेंट है और हम ये श्योर हो सके कि हमने जो electric scooter या जो भी व्हीकल लिया है वो हमारे लिए एकदम राइट है। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही दस पॉइंट लेके आया हूं जिसे आप चेक करके अपने electric scooter या जो भी आप व्हीकल परचेज करना चाहते हैं उसकी डिलीवरी को हंड्रेड परसेंट चेक कर सकते हैं। तो गाइस, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट आता था कि आप जिस भी व्हीकल की डिलीवरी लेने गए हैं उस व्हीकल के टायर को चेक करें कि उस टायर पे कितना डस्ट लगा हुआ है, वहां पे खड़ी हुई दूसरी गाड़ियों पे भी क्या सेम डस्ट लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ, क्या उस पे कीचड़ या फिर कोई दूसरे तरीके की स्क्रैच आपको देखने के लिए मिल रही है, तो आपको उस electric scooter या उस व्हीकल को नहीं लेना है। और इसी के साथ साथ आप लोगों को यह भी चेक करना है कि कंपनी आप लोगों को कौन कौन से टायर प्रोवाइड करती है, क्योंकि काफी सारी कंपनीज में ऐसा देखा गया है कि कंपनीज काफी सारे ब्रांड्स के आप लोगों को टायर देती है, लाइक एम आर एफ, सीएट या ब्रिजस्टोन। तो वहां पे आप लोगों को एम आर एफ ब्रांड का टायर चुनना है, क्योंकि एम आर एफ टायर की ड्यूरेबिलिटी काफी ज्यादा अच्छी हो जाती है। इवन अगर आप लोगों के पास एम आर एफ ब्रांड का ऑप्शन नहीं है तो आप ये डीलर से पूछ सकते हैं कि जिस ब्रांड का कंपनी टायर प्रोवाइड कर रही है उस टायर पे आप लोगों को कितनी गारंटी या कितनी वारंटी मिलती है, क्योंकि काफी सारे ब्रांड के टायर्स पे ऐसा देखा गया है कि कंपनी उस पर पांच साल की वारंटी प्रोवाइड करती है जो कि टूटने और उस टायर के फूलने की होती है। तो इस चीज को आप अपने शोरूम ऑनर से जरूर कंफर्म करिए कि आपको जो टायर प्रोवाइड किया जा रहा है उसमें कितनी गारंटी या वारंटी है। यहाँ मैं ये भी बताना चाहूंगा, सीएट के टायर पे आपको पांच साल की टूटने या फूलने की वारंटी मिलती है। इसके बाद सेकंड पॉइंट ये आता है कि जब भी कोई electric scooter या कोई भी व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग प्लांट से शोरूम तक डिलीवर्ड कराया जाता है तो उस समय पे उस पे कुछ प्रोटेक्शन के लिए फॉर्म्स लगाए जाते हैं, कुछ पन्नी लगाई जाती है, ताकि आपके व्हीकल पे किसी तरीके का स्क्रैच ना आए। तो आप उस पन्नी को चेक करें कि वो पन्नी आपकी किस तरीके से लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। अगर लगी हुई है तो आप उसके बीच का डस्ट चेक कर सकते हैं, आपके व्हीकल के पैनल और उस पन्नी में कोई डस्ट तो नहीं जमा। अगर वो डस्ट जमा है तो आप ये देख सकते हैं कि दूसरे व्हीकल में भी क्या सेम टाइप का डस्ट जमा हुआ है कि नहीं जमा हुआ, क्योंकि अगर कोई उस व्हीकल को यूज करेगा तो आप जानते हैं उस व्हीकल को चलाने के वक्त में वो पन्नी जो है वो लूज हो जाएगी या फिर उसके बीच में काफी ज्यादा डस्ट जमा होगी, जो कि उस व्हीकल को दूसरे व्हीकल से अलग करता है। अगर यहाँ पे शोरूम ओनर चालाकी दिखा के उस व्हीकल को साफ करा देता है या फिर उस पन्नी को हटा देता है तो उस व्हीकल को हमें नहीं चुनना है। या फिर अगर उस पन्नी को अगर वो साफ करेगा तो वो पन्नी आपको दूसरे व्हीकल से ज्यादा फटी हुई या ज्यादा उखड़ी हुई नजर आएगी, तो उस व्हीकल को हमें सेलेक्ट नहीं करना है। गाइस उसके बाद आप ये चेक करें कि आपके व्हीकल के फुटबोर्ड या फुटरेस्ट पे किस तरीके का डस्ट जमा हुआ है, क्योंकि अगर कोई पर्सन उस व्हीकल को यूज करेगा तो उस पर डस्ट जो है वो डिफरेंट टाइप की जमा होगी, जो कि उस व्हीकल को जो दूसरे खड़े हुए व्हीकल है उससे अलग करेगी। इसी के साथ साथ आप उस व्हीकल के फुटरेस्ट को भी ध्यान से चेक करें कि वहां पे कोई स्क्रैच या किसी तरीके का घिसने का निशान तो नहीं है, जिससे ये पता चलता है कि उस व्हीकल को किसी ने यूज किया है कि नहीं। तो अगर आप लोगों को इस तरह का स्क्रैच अपने व्हीकल के फुटरेस्ट पे दिखे तो आपको उस व्हीकल को नहीं लेना है। गाइस अब इसी तरीके से आप अपने व्हीकल के थ्रॉटल के ब्रेक को भी चेक कर सकते हैं, क्या वहां पे भी किसी तरीके का स्क्रैच या फिर किसी तरीके का घिसने का निशान है, तो आप उस चीज को भी वहां पे चेक कर सकते हैं। अब ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि कई बार ऐसा देखा गया है कि कई शोरूम्स में स्टॉक ना होने के कारण दूसरे शोरूम से गाड़ी एक जगह से दूसरी जगह भेजी जाती है और ये शोरूम कई जगहों पे काफी ज्यादा दूर हो, तो वहां पे आपके व्हीकल को शोरूम के एजेंट एक शोरूम से दूसरे शोरूम तक चला के लेके जाते हैं। अब देखिए अगर आपका व्हीकल ऑलरेडी चला हुआ है तो आप समझ सकते हैं, क्योंकि काफी जगहों पे लाइक अगर रूरल एरिया है तो आप समझ सकते हैं तो वहां पे सौ किलोमीटर दो सौ किलोमीटर की भी दूरी होती है। तो इस तरीके से हैंडल ग्रिप को चेक करके, फुटरेस्ट को चेक करके, ब्रेक को चेक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके व्हीकल को किसी एक जगह से दूसरी जगह तक चलाया तो नहीं गया। इस चीज का भी आप ध्यान रख सकते हैं। अब देखिए कोई भी व्हीकल हो तो वो सेम सिटी में मैन्युफैक्चर नहीं होता, बहुत रेयर ही होता है कि सेम सिटी में उसका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हो। तो गाड़ियों को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने के लिए कई बार बंद कंटेनर का यूज किया जाता है ताकि गाड़ियों की पूरी तरह से प्रोटेक्शन हो सके। अब ज्यादा से ज्यादा गाड़ियां एक बारी में एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करने के लिए गाड़ियों के बीच में काफी कम गैप रह जाता है, जिसके कारण गाड़ियों में चलते वक्त कुछ स्क्रैचेस या फिर माइनर टूट फूट हो जाती है। तो इस चीज को प्रोटेक्ट करने के लिए कंपनी वैसे तो फॉर्म या फिर प्लास्टिक का यूज करती है, बट फिर भी आप लोगों को अपने व्हीकल की डिलीवरी लेने से पहले इस चीजों को जरूर चेक करना है। हर पैनल पे आप लोगों को बारीकी से किसी भी स्क्रैच या किसी भी टूट फूट को चेक कर लेना है। कई बार देखा गया है कि बॉडी पैनल्स में काफी ज्यादा गैप हो जाते हैं। अगर किसी बॉडी पैनल में गैप है तो आप उसी तरह के दूसरे मॉडल में भी देखें कि क्या सेम टाइप का गैप उस व्हीकल में भी आपको नजर आ रहा है, या फिर आप जिस व्हीकल की डिलीवरी ले रहे हैं उसी में ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। तो अगर आप लोगों को इस तरह की पैनल गैप देखने के लिए मिलता है तो उस व्हीकल को आप लेने से अवॉइड करें या फिर डीलर से उसके रिगार्डिंग बात करें। और अगर डीलर कहता है कि इसे वो बाद में ठीक करा के दे देगा तो आप इसे रिटर्न में ले लें और इसी के साथ साथ अपने व्हीकल की एक वीडियो शूट भी कर लें ताकि आप इसके बारे में बाद में क्लेम कर सकें। क्योंकि डीलर ने अगर एक बारी आपके व्हीकल के चेसिस नंबर की कॉपी या स्कैन ले लिया उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते, आपको वो व्हीकल लेना ही पड़ेगा। तो इसलिए आप अपने व्हीकल की डिलीवरी लेने से पहले ये सारी इंस्पेक्शन जरूर कर लीजिए ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम इन फ्यूचर ना आए। अब जब व्हीकल आप सेलेक्ट कर लें तो व्हीकल सेलेक्ट करने के बाद उस व्हीकल की टेस्ट ड्राइव जरूर लें। और टेस्ट ड्राइव लेते वक्त भी आप लोगों को कुछ पॉइंट्स का ध्यान देना है, जैसे कि कंपनी हर इलेक्ट्रिक व्हीकल या इलेक्ट्रिक बाइक या किसी भी व्हीकल की जीरो टू फोर्टी स्पीड का टाइम फ्रेम आप लोगों को जरूर बताती है। तो आप ये चेक करिए कि आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल या जो भी व्हीकल आप परचेज कर रहे हैं क्या वो जीरो टू फोर्टी कंपनी के बताए गए प्रॉमिस टाइम पे पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा। अगर नहीं पहुंच रहा तो it's mean कि उस गाड़ी की परफॉर्मेंस में कुछ प्रॉब्लम है या फिर उस गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम है। इसी के साथ साथ एक बात का और ध्यान रखिए कि जब भी आप अपने व्हीकल का टेस्ट ड्राइव लें तो एक ऐसी शांत जगह पे उस व्हीकल का टेस्ट ड्राइव लें जहां पे ज्यादा शोर ना हो, जहां पे ट्रैफिक का साउंड कम हो, ताकि आप अपने व्हीकल का साउंड चेक कर सकें कि आपके व्हीकल से किसी बॉडी पार्ट का हिलने का साउंड तो नहीं आ रहा है, आपके electric scooter या इलेक्ट्रिक बाइक की मोटर में से कोई एक्स्ट्रा साउंड तो नहीं आ रहा, आपको कोई हीटिंग इश्यू तो देखने के लिए नहीं मिल रहा। तो ये सारी चीजें आप एक शांत जगह पे जरूर चेक करिए। अगर आप पेट्रोल व्हीकल ले रहे हैं तो आप अपने व्हीकल के इंजन साउंड को चेक कर सकते हैं कि आपके व्हीकल के इंजन से कोई फालतू साउंड तो नहीं आ रहा। अच्छा, इसी के साथ साथ जब भी आप टेस्ट ड्राइव लें तो उस समय पे आप अपने हैंडल को जरूर चेक करिएगा कि आपका electric scooter या जो भी व्हीकल आप परचेज कर रहे हैं उसका बैलेंस प्रॉपर है कि नहीं, क्योंकि इस चीजों का ध्यान रखना काफी ज्यादा जरूरी होता है। तो इसके लिए आप अपने स्कूटर को या व्हीकल को एक स्मूथ रोड पे थोड़ी देर हाथ छोड़ के चला लीजिए। हाँ, लेकिन इस जगह पे आप अपनी प्रोटेक्शन का ध्यान जरूर रखिएगा। अच्छा, इसके बाद आज के electric scooter पे आप लोगों को काफी सारे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिकली होते हैं। अब इन फीचर्स के कारण हमारे को देखा गया है कि electric scooter, इलेक्ट्रिक बाइक या व्हीकल्स में हमारे को काफी सारे बग्स भी देखने के लिए मिलते हैं जिसकी ट्रबल शूटिंग बहुत नॉर्मल होती है। फॉर एन एग्जांपल, ओला का electric scooter कई बार आपके पासकोड को नहीं लेता, उस समय पे आपको अपने ola electric scooter को रीस्टार्ट करना, जो कि नॉर्मली कुछ की कॉम्बिनेशन से हो जाता है, जिसके बाद आपकी electric scooter की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है। अब देखिए, हर बार आप ओला के कस्टमर केयर या फिर जिस भी इलेक्ट्रिक व्हीकल को या जिस भी व्हीकल को आप यूज कर रहे हैं उनके शोरूम ओनर तक या उनके कस्टमर सर्विस तक पहुंचना काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप आप उस व्हीकल के वहां मौजूद शोरूम के एजेंट से पूछ सकते हैं कि अगर इस electric scooter में इस तरह की प्रॉब्लम आए तो आप उसे किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं, जिससे अगर आपके electric scooter या इलेक्ट्रिक बाइक में इस तरह की प्रॉब्लम आए आप खुद ही उस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सके और आपका टाइम बचे। इसके बाद हर electric vehicle, electric bike, electric scooter या कोई भी व्हीकल हो उसके साथ आपको टूल किट जरूर दी जाती है। तो टूल किट को भी जरूर चेक करें क्योंकि कई बारी वो टूल किट आपको इमरजेंसी में काफी मदद देती है। तो अपने टूल किट को जरूर चेक करिए क्योंकि कई बारी देखा गया है कि टूल किट मिसिंग होती है या फिर टूल किट में से कुछ टूल्स मिसिंग होते हैं, तो अपने टूल्स को प्रॉपरली चेक कर लीजिए। और इसी के साथ साथ हर व्हीकल के साथ आपको फर्स्ट एड भी देखने के लिए मिलता है, तो उस फर्स्ट एड को भी शोरूम से जरूर लीजिए। अब देखिए गाइस, ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसे आप अपनी pre delivery inspection में यूज कर सकते हैं, ताकि जब भी आप व्हीकल की डिलीवरी लें या electric scooter की डिलीवरी लें या इलेक्ट्रिक बाइक की डिलीवरी लें तो आप लोग मेंटली पीस में रहें कि हाँ, जो भी व्हीकल मैंने लिया है वो हंड्रेड परसेंट ठीक है, इस व्हीकल में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं मिली और ये व्हीकल मैं ले सकता हूँ। I hope कि मैंने इसमें मैक्सिमम पॉइंट जो है वो कवर कर दिया होगा। फिर भी अगर आप लोगों को लगता है कोई पॉइंट मेरे से मिस हो गया तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उसे जरूर बताइएगा, ताकि इन फ्यूचर अगर मैं कोई वीडियो इस तरह की बनाऊं तो उसमें मैं उन पॉइंट्स को कवर सकूं। और अगर कोई इस वीडियो को देखने आ रहा है तो वो भी इस कमेंट को पढ़ के अपने लिए एक हंड्रेड परसेंट मेंटली सेटिस्फेक्शन वाली व्हीकल परचेज कर सकता है। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.